नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस क्लास में जो हम पढ़ाने वाले हैं, मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को आप अभी छोड़ दीजिए और जाकर यूट्यूब पे सर्च कीजिए जो मैं टाइटल लिखा हूँ जिस तरीके से, और उस वीडियो को किसी का भी वीडियो देखिए। मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ कि जो मैं इस क्लास में आज पढ़ाने वाला हूँ ये आपको पूरे यूट्यूब पे सर्च करके देख लीजिए, आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं ये अपने तरीका से और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ाने वाला हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो आइए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझते हैं कि क्या, कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपको कहीं नहीं मिलने वाला है और इस क्लास में मिलने वाला है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे ये जो आप देख रहे हैं ये एक यह संयुक्त अक्षर है जो कि तीन अक्षरों से मिलकर बना है। कितने अक्षरों से मिलकर बना है? तीन अक्षरों से मिलकर बनता बना है। और ये अधिकांश नामों में, अधिकांश शब्दों में मिलता है। और दोस्तों को जैसे ही सामने वो शब्द पड़ता है वो देखते ही डर जाते हैं कि भाई इसका कैसे लिखाएगा, मैं तो कभी सीखा नहीं हूँ, ये कैसे होगा। उनके दिमाग में चलने लगता है और गड़बड़ कर बैठते हैं। यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको हम समझते हैं। और उसके आगे बहुत सारे यहाँ पे शब्द हैं। यहाँ देख सकते हैं कि बहुत सारा शब्द हैं। इन सभी शब्दों पे हम लोग बारी बारी से प्रैक्टिस करेंगे। इतना सारा शब्द है कि आप जब भी कभी ये पढ़ते होंगे तो ये सब चीज़ ही आपको मिलता होगा। तो हम लोग जो हैं इतने शब्दों पे आज प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो सबसे पहले कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको हम लोग समझ लेते हैं, तब आगे शब्दों को हम लोग समझेंगे, उसका इंग्लिश लिखेंगे, तब समझ में आएगा कि कैसे होगा। देखिए आप कहीं भी मैसेज टाइप कर रहे हैं या किसी का मैसेज हो, व्हाट्सएप, फेसबुक, कोई भी ऐसे एप्लीकेशन यूज करते हैं या कहीं कुछ लिखा हुआ है उसको पढ़ना है, ठीक ना, तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं मेरे चैनल के माध्यम से। मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से जीरो से मैं मेहनत कर रहा हूँ आप ही के लिए। तो यहाँ पे दो केस होता है, दो केस, कौन सी दो केस होता है, कौन कौन होता है। एक तो ऐसे लिखा हुआ रहता है, एक शब्द कैसे लिखा रहता है, ऐसे लिखा रहता है, शब्द में ऐसा यूज होगा। दूसरा क्या होगा कि केवल ऐसे होगा, केवल ऐसे होगा, द, द के माने ऐसे द में और पदेन र होगा, ठीक है, केवल ऐसे होगा, ऐसे द में पदेन र ऐसे। तो कहने का मतलब है कि ये दोनों में अंतर क्या है और क्यों मैं ऐसे बता रहा हूँ, ये आगे आपको मिलेगा। देखिए ये चंद्र जो लिखा है चंद्र, इसको हम लोग दो तरीके से लिख सकते हैं। एक तो ऐसे जो लिखा हुआ ये है, दूसरा तरीका है कि इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं। ये आधा नौ को यहाँ पे बिंदी के रूप में हम लोग लिख सकते हैं। ये केंद्र जो लिखा है इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे बिंदी देकर, और यहाँ ऐसे भी लिख सकते हैं केंद्र। दो तरीके से लिखा हुआ रहता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
कि सर ये वाला बताए हैं और ऐसे मिल गया, उच्चारण वैसे ही हो रहा है, तो फिर इसका इंग्लिश हम लोग कैसे लिखें। तो ये चीज़ मैं आपका क्लियर कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पे आइए, इसको शब्द पे हम लोग समझते हैं। जैसे चंद्र का इंग्लिश लिखना हो तो क्या लिखना है, थोड़ी सी ये जो ऊपर लिखे हैं इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देखते हैं कि ये जो हम लिखे हैं, देखिए पहले क्या है, न है तो एन लिखे हैं, फिर उसके बाद द, देखिए उच्चारण करके देखिए, चंद्र, च न द र, चंद्र, चंद्र, ठीक है, तेजी में उच्चारण हो रहा है चंद्र, लेकिन र के बाद अ का भी उच्चारण, चंद्र, चंद्र नहीं, चंद्र, चंद्र, केंद्र, बंद्रा, ठीक है, ये चीज़ समझिए। तो ये जो ऐसे लिखा हुआ है तो सबसे पहले हम लोग जो है ये न का इंग्लिश लिख दिए एन, ठीक है, द का लिखे जैसे उच्चारण हो रहा है वैसे ही डी, और फिर र का उच्चारण हो रहा है तो आर, और लास्ट में हम लोग ए लगाएंगे। क्या लगाएंगे? लास्ट में हमेशा ए लगाएंगे जब ऐसी स्थिति हो तो, या जो बताए हैं ऐसे लिखा हो या ऐसे लिखा हो, तब आपको लास्ट में ए लगाना ही लगाना है। अब शब्द पे देखते हैं, जैसे चंद्र लिखा है तो इसका पहले च का हम लोग लिख देंगे सी एच और लगा देंगे ए, च का हो गया, ठीक है, च। अब इसका हम लोग लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एन डी आर ए, चंद्र, ठीक है, चंद्र। केंद्र, केंद्र, तो क का हम लोग लिखेंगे के, ए की मात्रा लगा है तो ई लगा दिए के, या बारह खड़ी के सहायता से पढ़ेंगे तो आपको पता होगा कि के का के ई होता है के। अब इसका हम लोग कैसे लिखेंगे, के ई एन डी आर ए, ये डी आर ए कहाँ से आया, यहाँ से आया, ठीक है, डी आर ए। खूब ध्यान से समझते चलिए एक एक चीज़ को, जब ज़्यादा से ज़्यादा शब्दों पे आप प्रैक्टिस करेंगे तब क्लियर हो पाएगा। ये दो तीन शब्द समझने से नहीं होगा, इसलिए वीडियो को छोड़कर नहीं जाना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, तब बताना है कि समझ में आया कि नहीं आया। स्टार्टिंग में अगर यदि आप छोड़कर चले गए और बोलते हैं कि सर नहीं समझ में कुछ आ रहा है, कुछ नहीं बुझा रहा है, तो ये दोस्तों मेरी गलती नहीं है, मैं तो अपने तरफ से पूरा मेहनत कर रहा हूँ। अगर आप छोड़ देते हैं तो फिर उसमें आपकी गलती है। तो आइए अब यहाँ से हम लोग आगे देखते हैं। जैसे लिखा है बंदरा, बंदरा, तो ब का हम लोग लिखेंगे बी, ए लगाएंगे, ठीक है, और इसका हम लोग क्या लिखेंगे, एन डी आर ए। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि सर ये चीज़ तो है, इसका अब बताए हैं, इसका बताए हैं कि एन डी आर ए होगा, लेकिन यहाँ पे तो आ लगा है, तो फिर इसके लिए कैसे होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि आ लगा रहता है तब भी ए लगाते हैं और नहीं लगा रहता है तब भी ए लगाते हैं, इसीलिए यहाँ पे द्रा है तो, तो भी वैसा ही होगा। अगर बंद्र रहता, बंद्र ऐसे, बंद्र, तभी इसका इंग्लिश ऐसे ही होता, ठीक है। अब है सुरेंद्र, सुरेंद्र है, वीरेंद्र है, ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, नाम है, बहुत सारे दोस्तों का ऐसा नाम भी होता है, जगह का नाम हो, कुछ भी हो, तो उसका हम लोग कैसे लिखेंगे। तो सु का हम लोग लिखेंगे, सु का एस यू सु, ठीक है। रे का हम लोग लिखेंगे आर ई रे। अब आएंगे यहाँ, ठीक है, इसका कैसे लिखेंगे, एन डी आर ए, सुरेंद्र। आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसको ऐसे भी लिख सकता है, कहीं कहीं ये ऐसे भी लिखा रहता है, ये बिंदी यहाँ पे रहेगा और ऐसे रहेगा, तो आपको समझ जाना है कि यही आधा न उठाकर यहाँ वाला यहाँ पे डाल दिया है बिंदी के रूप में, कंफ्यूज नहीं होना है, इसी आधा न को उठाकर यहाँ बिंदी के रूप में डाल दिया, ठीक है। तो अगर ऐसे लिखा हो तब भी इसका इंग्लिश यही होगा, और ऐसे लिखा हो तब भी इसका इंग्लिश यही होगा। वीरेंद्र का देखेंगे, वीरेंद्र का तो वी का हम लोग लिखेंगे क्या, वी आई वी। देखिए जैसे कि बताए हैं कि हम लोग वीरेंद्र जो बोल रहे हैं तो वीरेंद्र क्या है, यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा लगा हो या छोटी ई की मात्रा लगा हो, दोनों केस में हम लोग आई लिख सकते हैं। ये चीज़ मैं बताया हूँ, बहुत सारा वीडियो प्लेलिस्ट से आप देख सकते हैं, चैनल पे अवेलेबल है, जो कि इसका स्पेशल मैं सबका क्लास कराया हूँ। यहाँ पे ज़्यादा चर्चा इसका नहीं करूँगा, यहाँ पे मेन फोकस हम लोग का जो इस टॉपिक पे हम लोग काम कर रहे हैं उसका है। तो वी हो गया, रे का लिखेंगे आर ई रे, और इसका हम लोग क्या लिखेंगे, एन डी आर ए। ये आपको याद ही कर लेना है कि जैसे इस तरीके से दिखे या ऐसे दिखे, लेकिन पिछले वाले जस्ट इसके पीछे वाले जो अक्षर है उसमें बिंदी लगा हो और उच्चारण इंद्र इंद्र के रूप में हो रहा हो, अंद्र इंद्र इंद्र ऐसे हो रहा हो, तो वहाँ पे हम लोग N D R A, N D R A, N D R A ही लगाएंगे। ये आपको दिमाग में चिपका लेना है। अब आइए लिखते हैं इसका इंग्लिश। केंद्रित, केंद्रित के का लिखेंगे हम लोग के ई, ठीक है, केंद्रित। देखिए तो आपको ये इस पे ध्यान देना है कि इसमें ये है कि नहीं है इसमें, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, पहले इसका लिखेंगे एन डी आर। अब बात आया कि यहाँ पे तो आप बताए हैं कि जैसे ही ऐसे लिखा रहेगा तो आपको क्या लिखना है, N D R A, N D R A. लेकिन दोस्तों रुकिए रुकिए, ये तब, ये तभी संभव है जब लास्ट में लगा हो, जैसे यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है। लेकिन जब बीच में आ जाए, बीच में आ जाए और उसमें कोई मात्रा लगा हो, फिर उस मात्रा के साथ में हो या लास्ट में ही हो, जैसे महेंद्रू लिखा है, महेंद्रू, अब यहाँ पे इसको समझते हैं, जैसे महेंद्रू लिखा है, ऐसे महेंद्रू लिखा है, महेंद्रू, तो क्या यहाँ पे एन डी आर ए ही लिखेंगे और उसके बाद छोटी ऊ की मात्रा का इंग्लिश लगाएंगे? नहीं, ऐसे नहीं होता है। वहाँ पे ए महाराज धीरे से हट जाते हैं। जैसे वो देखते हैं कि इसमें और कोई मात्रा लगा है तो वो क्या बोलते हैं कि नहीं, मैं यहाँ पे नहीं रह सकता क्योंकि मुझे दूसरे मात्रा के साथ मेल मिलाप नहीं है, मैं यहाँ पे नहीं रह सकता, मुझे यहाँ से भागना चाहिए। वो वहाँ से फुर हो जाते हैं और जो मात्रा उसमें लगा हुआ रहता है उसका इंग्लिश वहाँ पे लिखा जाता है। बहुत जल्दी दोस्तों मैं बोर्ड पे आने वाला हूँ, स्टूडियो का काम चल रहा है। मैं तो आपको ऐसे पढ़ाऊँगा जैसे आपको लगेगा कि जादू सा हो गया, एक एक चीज़ आपके दिमाग में मैं चिपका दूंगा बहुत जल्दी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, समय का इंतजार कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं एक बहुत बड़ा क्रांति लाने वाला हूँ पढ़ाई के क्षेत्र में, हिंदी, इंग्लिश और भी बहुत सारे सब्जेक्ट को मैं लेकर आ, आ रहा हूँ बहुत जल्दी। थोड़ी सी मैं भी धीरे धीरे काम कर रहा हूँ, इसलिए कि थोड़ा सा फाइनेंशियल कंडीशन उतना अच्छा नहीं है, इसलिए मेहनत के बदौलत मैं आगे धीरे धीरे बढ़ रहा हूँ। और यदि आपको मुझसे बात करनी है तो देखिए डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन नहीं, चैनल के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिलेगा, वहाँ से आप नंबर निकाल के हाय हेलो जो भी करना है, आपकी जो भी समस्या है आप मुझसे बोलिए, मैं आपका हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन करूँगा। आपकी जो भी दिक्कतें हैं, आपको पढ़ने नहीं आ रहा है, आपको कहाँ से पढ़ना है, शुरू से पढ़ना है या किस मात्रा में दिक्कत है, क्या दिक्कत है, मुझसे बोलिए, मैं आपका हंड्रेड परसेंट वहाँ पे सॉल्यूशन करूँगा। तो महेंद्र लिखा है तो इसका हम लोग कैसे लिखेंगे ये भी आगे आपको बताएंगे। पहले यहाँ पे केंद्रित का देख लेते हैं। तो के का हम लोग लिख दिए के ई, ठीक है, और द्र का ये अंद्र जो ये आधा नौ द र का लिख देंगे क्या, हटाकर फिर से लिखते हैं, के का के ई लिख दिए और इसका हम लोग लिख देंगे एन डी आर ए, नहीं लगाएंगे। अब क्या लगाएंगे, ये जो मात्रा इसमें लगा हुआ है छोटी ई का, इसका हम लोग लिखेंगे ऐसे एन डी आर आई कर देंगे और त का लिख देंगे टी। हो गया, देखिए हो गया। रविंद्र, रविंद्र तो र का हम लोग लिखेंगे आर, ए लगाएंगे र, वी, वी आई, ठीक है, और इसका वहीं N D R A, N D R A, लेकिन तभी जब लास्ट में रहे या इसमें कोई मात्रा नहीं लगा हो तब, ठीक है, इतना समझ गए आप। महेंद्र, महेंद्र तो म का लिखेंगे एम ए, म, हे, एच ई हे, और इसका क्या लिख देंगे N D R A, Mahendra, Mahendra. मैं शुरुआत में क्या बोला हूँ कि आप वीडियो को छोड़ सकते हैं कब, देखने के बाद यदि इस तरह के कोई पढ़ा दिया हो तो, नहीं पढ़ाया है कोई, क्योंकि मैं जो अभी पढ़ा रहा हूँ मैं बहुत रिसर्च करके पढ़ा रहा हूँ, बहुत मेहनत करके पढ़ा रहा हूँ। जितेंद्र, जितेंद्र का कैसे लिखेंगे आप? जी जे आई जी ते टी ई, ठीक है, ते, और इसका हम लोग क्या लिखेंगे? N D R A, Jitendra, Jitendra. Narendra, Narendra, N A न रे आर ई रे, और इसका हम लोग क्या लिख देंगे? एन डी आर ए। बाकी जो भी है इसके पहले उसका आप आसानी से लिख लीजिए। जैसे ही ये दिखता है आपको बस आराम से एन डी आर ए लगा देना है, ठीक है, ए लगा देना है। हरेंद्र, अब वहीं महेंद्रू रहता, महेंद्रू यहाँ पे महेंद्रू रहता तो उसका थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं, बोले हैं कि बताएंगे तो यहाँ पे देख लीजिए। महेंद्रू ऐसे रहेगा तो कैसे लिखेंगे? म का लिखेंगे एम ए म, हे का एच ई हे, और एन डी आर नहीं, ए नहीं, छोटी ऊ की मात्रा है तो आर यू लगाएंगे, महेंद्रू, ठीक है, महेंद्रू। नरेंद्र, नरेंद्र तो न का लिखेंगे एन ए न रे आर ई रे, आ इसका हम लोग क्या लिखेंगे? N D R A, Narendra. Harendra, Harendra तो ह एच ए रे आर ई रे, और इसका क्या लिखेंगे? एन डी आर ए। देखिए देखने में कितना बड़ा है, कितना कठिन शब्द है, लेकिन यदि आप खूब बारीकी से समझते हैं ना तो इसको आप चुटकियों में लिख सकते हैं दोस्तों। आप खुद से किसी दोस्तों से बोलिए ना ऐसे ऐसे शब्दों को लिखने के लिए, उसको दिक्कत होगी, लेकिन आप अगर मेरे क्लास को देखें तो आप आसानी से लिख सकते हैं। धर्मेंद्र, धर्मेंद्र, ध का लिखेंगे डी एच, ठीक है, ध डी एच ए, और देखिए धर्मेंद्र, धर्मे, ध के बाद र का उच्चारण हो रहा है, लेकिन र का इतना तेजी से हो रहा है कि वो बेचारा ऊपर चढ़ के बैठ गया है, यहाँ पर रेफ हो गया है, तो आर लिख देंगे इसका, धर में एम ई लिख दिए धर में, और इसका क्या लिख देंगे? N D R A, Dharmendra, ठीक है, धर्मेंद्र। अब इसके बाद है शैलेंद्र, शैलेंद्र तो शै का लिखेंगे एस एच ए आई शै, ले एल ई ले, और इसका क्या लिख देंगे? N D R A, N D R A, Shailendra, ठीक है। मुझे विश्वास है कि यदि आप इतने शब्दों पर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको अभी याद हो जाएगा, इसी क्लास में याद हो जाएगा और आप इस क्लास में समझ भी जाएंगे, ठीक है। परमेंद्र, तो प का लिख देंगे पी, ए लगा देंगे, ठीक है। और देखिए पर, पर आर लिखेंगे क्योंकि आधा र है जो ऊपर रेफ हो गया है, और मे का लिखेंगे एम ई में, और एन डी आर ए। एक और क्लास में इसके आगे कराऊंगा, जैसे इस टाइप के जो शब्द हैं जिसमें ज़्यादा दिक्कत हो रही है, संयुक्त अक्षर वाले और भी शब्द हैं, बहुत सारे कठिन कठिन शब्द हैं, उन सभी शब्दों को एक क्लास में और मैं पढ़ाने वाला हूं आपको। उसके बाद मैं शुरू करूंगा कैसे इंग्लिश से हिंदी लिखना सीखेंगे, कैसे इंग्लिश अगर कोई शब्द लिखा है तो उसको हिंदी में पढ़ पाएंगे, लिख पाएंगे, वो सब चीज़ मैं एक सीरीज शुरू करूँगा, उसके माध्यम से मैं आपको सिखाऊंगा। त्रिवेंद्र, त्रिवेंद्र तो त्रि तो टी आर आई त्रि, वे तो वी ई वे, और इसका क्या लिखेंगे N D R A Trivendra, ठीक है, त्रिवेंद्र। मधुरेंद्र, मधुरेंद्र, मधु तो M A D H U Madhu, Madhu, रे आर ई रे, और इसका लिख देंगे N D R A Madhurendra, ठीक है, मधुरेंद्र। भूपेंद्र, भूपेंद्र तो भू बी एच डबल ओ भू पे, या यू भी यहाँ पे लिख सकते थे, ठीक ना, भू पे पी ई पे, और उसका क्या लिख देंगे एन डी आर ए भूपेंद्र। और अभी भी आपको नहीं भूलना है कि ये आधा नौ जो है यहाँ पे बिंदी भी हो सकता है, ठीक ना, आधा नौ उठकर यहाँ पे आके बैठ जाता है कभी कभी, किसी किसी शब्द में आप देखते होंगे। जैसे योगेंद्र है, योगेंद्र तो यो वाई ओ जी ई योगे, और इसका क्या लिखेंगे एन डी आर ए योगेंद्र, ठीक है, योगेंद्र। चंद्रसेन, चंद्रसेन तो चंद्र का क्या लिखेंगे सी एच ए, और इसका क्या लिखेंगे N D R A Chandra, Sen S E N Chandra Sen, Chandrasen. अब कुछ शब्द मैं आपको बोल रहा हूँ, उसको आप नोट कीजिए, आपको कमेंट में लिखकर इसका इंग्लिश बताना है कि आप जो प्रैक्टिस किए हैं आपको कितना आ गया है। शब्द है, पहला शब्द है देवेंद्र, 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 ठीक है, देवेंद्र। दूसरा शब्द है परमेंद्र, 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 ऐसे परमेंद्र, ठीक है। और तीसरा शब्द है कविंद्र, कविंद्र, क वी Ndra, ऐसे कविंद्र। इन तीन शब्दों को आप कमेंट में लिखकर बताइए खूब आराम से कि आप प्रैक्टिस किए हैं तो कितना आपको आ रहा है। और बाकी जो भी विशेष आपको दिक्कतें हो रही हैं वो मुझे मैसेज कीजिए, डिस्क्रिप्शन से नंबर निकाल कर मैं आपका पूरा पूरा सपोर्ट करूंगा, मदद करूंगा। चलिए दोस्तों, आज का क्लास कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपके लाइक का मेरा इंतजार रहता है। चलिए आज के क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।